नमस्कार दोस्तो रिटेल स्मार्ट इन्वेस्टर यूट्यूब चैनल पर आपका फिर से एक बार स्वागत है दोस्तो आज हम लोग बात करने जा रहे हैं मेरिको लिमिटेड जो कि एक प्रस्नल प्रोड़क्ट बनानी वाली कंपनी है और जैसा कि हम लोग देख रहे हैं तो प्रोफिट है 23% जम्प होकर के 388 करोड हो गया है तो आज दोस्तो हम लोग यह जानने की कोशिस करेंगे कि मेरिको का रिजल्ट किस प्रकार का हुआ है हम लोग अपने अस्तर पर रिटेल स्मार्ट इंविस्टर खुद ही इसको एनलाइज करके यह समझने कोशिस करेंगे कि इनका रिजल्ट किस प्रकार का हुआ है और इस स्टॉक के प्राइस से बिहेबियर आने वाले दिनों में क इस परकार करा सकते हैं और उसको समझने के लिए हम लोग इसके complete रिजल्ट एनलैसिस करेंगे और इसके past के भी रिजल्ट को देखेंगे इसके price pattern को देखेंगे इसके share holding pattern को भी check करेंगे और उन सारे चाहिए को चेक करने के बाद हम लोग मिश्क पर पहुंचेगा एक पास्ट में पर इह है पिछले एक सप्ता में नीगेटीभ लिटां की पिछले एक मेहना में लगभघ 2.5% का पोजीटिव लिटां दिया जन्वारी से अभी तक धाई परशंट का डिजत दीए पिछले एक साल में तीन परशंट का नेटीव डिचान दी तीन साल में है अवह 150 का डिचंत है पाँ साल में इनका रिटर्ण लगवह 644 परशंट है पिछले 10 सालों में यह 46-57 परशंट यानि कि अपने निवेसकों का पैसा ये 5 ताइम्स कर चुकी है पिछले 10 सालों में तो हम लोग यहाँ पर देख रहे हैं दोस्तों कि पिछले 3 सालों में इनका रिटन कोई खास नहीं रहा है लेकिन अगर 5 साल और 10 साल की बात करें तो यहाँ पर इनका जो रिटन है काफी प्रहाब रही है कि रेसिट की इसाब से लेकिन दोस्तों अब हम लोग इसके रिटन को देखे तक लग रही है अब हम लोग इसके बार्द फोर्वीव कुछिक कर लेके लेता है कि इनके प्रकार के है है दोस्तों जैसा कि हम दोग देख रहे हैं कि मेरिकों का मार्केट कैप लगभख 45,000 करोड है यानि कि यह लार्ज कैप गूर्प की कंपनी है और अगर इसके रिटरन ऑन इक्विटी को देखा जाए तो यह 40% के आसपास है जो कि काफी बहतरीन है और रिटरन ऑन कैपिटल इक्विटी रेशियो को देखा जाए तो यह 0.11 है तो जो कि काफी अच्छा है और अगर इनके करेंट प्राइस की बात करें तो यह 350 रुपे पर ट्रेड कर रहा है जबकि इसका 52 विक हाई 404 रुपी के आसपास है तो यह अपने 52 विक हाई के काफी करीब दिख रहा है तो इस प्रकार से हम लोगों ने दोस्तों यहां पर पाया कि इनके फिनांसिल ओहर vem काफी अच्छी है रिटर आन इक्विटी रिटर आन कापिकीटल काफी बहतरी न है तो इस प्रकार से हम लोगी समझ सकते है कि एक कमपनी फंड empez लिग रहा है काफी अच्छी लग रही है अ कि हम लोग इसके फंडामेंटल को समझ पाएंगे कि यह कंपनी इस प्रकार की है कि है कि हम लोग देख रहे हैं दोस्तों कि पर मोटरस की होल्डिंग मेरिको में लगभग 60% के आसपास है और इसमें अच्छी दिख रही है लगभग 24% के आसपास है और अगर हम लोग डियाई के होल्डिंग इसमें देखें तो हम लोग देख रहे हैं कि जून 18 में यह 3.4% हुआ करती थी यह बढ़कर के दिसंबर 2018 में बढ़कर के 4.5% रह गया और इस तरह से इन्होंने सप्टमबर 2019 से इसमें स्टैक अपना घटाना सुरू किया और जून 2020 में इनका स्टैक घट करके वापस पुराने अस्तर जून 2018 के अस्तर यानि 3.4% के आसपासर रह गया अगर एफाइस के होल्डिंग को अगर हम लोग चेक करें तो जून 2018 में 25.6% हुआ करती थी जो कि लगभग इन्हीं अस्तर काफी मेरी को में बढ़ता हुआ दिख रहा है तो हम लोग यहां पर देख रहे हैं कि इसमें काफी बूलिस दिख रहे हैं और जो डियाइज हैं उनका जो इस्टैंड इसमें लगभग नीटरल सा है तो कुल मिला के दोस्तों अगर हम लोग बात करें कि इसमें लगभग 29% क तो हम लोग यह कर सकते हैं कि कहीं न कहीं इस स्टॉक के फंडामेंटल जिससे हम लोग ने उबर्वी में पाया था कि अच्छे लग रहे थे तो शेर होल्डिंग पाटर्न से भी हे इंडिकेशन मिल रहा है कि इनके बड़े निविसक चुकी काफी अच्छी मातरा में इसमे पर लेकिन दोस्तों किसी भी निर्णय में पहुंचने से पहले हम लोग खुद भी इनके फंडामेंटल को चेक कर लेते हैं कि इनके रिजल्ट क्वार्टर वन के किस परकार कह रहे हैं और पास्ट के रिजल्ट किस परकार कह रहे हैं उसके बाद ही हम लोग अपना राय बन तो इस्क्रीन पर प्रड़ी रिजट अब दिखने को मिल रहा है और अगर देखें तो जून क्वाटर में यह 925 क्रोन का सेल्स इंपूर्ट है अगर देखने को मिल रहा है और यह काफी बड़ा देखने को मिल रहा है यह और सेम प्रेड में तो जून नाइंटीन क्वाटर में यह 308 क्रोट का नेट प्रॉफित रिपूर्ट की थी जून दोस्तों हम लोग देख रहे हैं कि यह और यह बेसिस पर इनका जून क्वाटर में लगभग 23% का जंप देखने को मिल रहा है क्योंकि काफी बड़ा इसमें ग्रोथ देखने को मिल रहा है यहां पर दोस्तों मार करने वाली बात है कि इनके नेट सेल्स में जो है डी दोस्तों इसके डीपली देखते हैं कि ऐसा क्यों हुआ है कर दोस्तों अगर हम लोग इसके रिखन्यों को देखें जैसा कि अपलोगोंने देखाता है कि दाउन हुआ है तो इहां पर देख रहे हैं कि इनका जो टोटल इंटम कर दोस्तों लोग यहां पर देख रहे हैं कि लाश्ट यह जून क्वाटर में एडवर्टाइजमेंट में लगभग जो है सेल्स परमोसे में 219 करोड का की थी कंपनी जो कि इस साल यह एक्सपेंडिचर घटा करके मात्र एक्सो सेंटीस करोड का कर दी है तो इन्हों अपने एक्सपेंडिचर में काफी कंट्रोल किया है और एडवर्टाइजमेंट में कॉस्ट करके अपने प्रॉफिट को बढ़ाया है तो दोस्तों इसका यह है कि इन्होंने अपने एडवर्टाइजमेंट इस सेल्स प्रॉपोशन में काफी बढ़ी कटाथी की है तो यह कंपनी का काफ़ी अच्छा सिस्टैंड है कोविड सिनारियो में की कंपनी अपने खर्च में कटाथी करके इस स्थिती से अपने को उभारने की कोशिस की है और काफी अच्छा प्राफिट ले करके आई है अगर दोस्तों हम लोग quarter on quarter basis पर अगर result चेक करने की कोशिस करें तो हम लोग यहां पर देख रहे हैं कि मार्च quarter में इन्होंने 1496 करोड का सेल्स रिपोर्ट किया था जब कि जून quarter में बढ़ करके 1925 करोड का हो गया तो इनके quarter on quarter basis पर जो है सेल्स में लगभग 28% का ग्रोथ देखने को मिल रहा है क्योंकि काफी अच्छा ग्रोथ कर लाएगा और अगर दोस्तों हम लोग इनके profit पर फ्रेंट पर चेक करें तो मार्च quarter में इन्होंने 144 करोड का नेट प्रॉफिट रिपोर्ट किया था जो कि जून quarter में बढ़ करके 381 करोड हो गया तो नेट प्रॉफिट प्रॉफिट पर लगभग 96% का बहुत तगड़ा उच्छाल देखने को मिल रहा है तो हम लोग दोस्तों इस प्रकार कह सकते हैं कि प्रॉफिट कमाने में सच्छम रही है और quarter on quarter basis पर भी इन्होंने काफी अच्छा सेट अप नंबर्स प्रस्कुत किया हम इंडिश्टरों के सामने तो इनका रिजल्ट जो है काफी अच्छा रहा है अब दोस्तों अब इसके पास्ट के रिजल्ट को भी हम को देख लेते है है तो चली दोस्तों अब इसके पास्ट के रिजल्ट को भी चेक करता है तो जैसा कि हम लोग देख रहे हैं कि Fy8 मेरी को 1889 करोड का सेंस करती थी जो की धिरे-धिरे बढ़ता हुआ साथ 1334 करोड का हो गया और सेम पिरेड में दोस्तों अगर हम लोग नेट प्रॉफिट की बात करें तो Fy8 में 179 करोड का नेट प्रॉफिट करती थी जो कि Fy20 में बढ़ करके 1094 करोड का हो गया तो हम लोग यहां बदेख रहे हैं कि साल दर साल इनके सेल्स में काफी ग्रो इनों से ही जो है यह अच्छा सेट आफ नंबर्स लेकर का आती रही है और अभी भी जैसा कि हम लोग देखना कि काफी दमदार पेस किया है तो हम लोग यह कर सकते हैं कि यह कंपनी फंडमेंटली काफी साउंड है इसके मैनेजमेंट काफी अच्छा काम कर रहे हैं और यह लगातार नेट प्रॉफिट लाने में सच्छम रही है कोविट की जैसे टफ सिच्वेशन में भी कंपनी अच्छा सेट आफ नंबर्स लेकर का आई है तो यह पूरी तरह सच्छम है खराब करस्तियों को झेलने के लिए तो हम लोग उमीद कर सकते हैं कि इसके अधार पर इ करेंगे कि मेरिको का सेर्भाव आने वाले दिनों में किस प्रकार करा सकता है तो हम लोग यह पर देख रहे हैं तोस्तों कि मेरिको तिन सो पचास रुपे पर ट्रेट कर रहा है और यह काफी स्ट्रॉंग रेसिस्टेंस जो है पांस तीन सच्वालीस रुपे उससे जस्ट करें पर निकला है और इसके रिज़ेल्ट काफी अच्छे रहे हैं तो दोस्तों लोग यह उमीद कर सकते हैं भरोसे के साथ कर सकते हैं इनके रिजल्ट कर तो फिल्हाल अगर तुरत तो कोई तेजी देखने को साइध मिले लेकिन आने वाले दिनों में अगर हम लोग पेसेंसली वेट करें तो यह सेर जल्थी 400 के अस्तर को पार करता हुआ दिखेगा ऐसा हम लोग इसके रिजल्ट के रहार पर यह निरना ले सकते हैं तो तोस्तों अभी तक आगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप पुरत तर इससे सब्सक्राइब करने आपके लिए मैं छोटी-छोटी जनकरेन लेकर करके आता रहता हूं और उमीद है कि आप मेरे नेक्स्ट वीडियो का इंतिजार करेंगे तब तक के लिए दो